एक और बड़ी अपडेट हर्याणा चुनाव से पहले बीजेपी सांसत कंगरा रनौत के बयान से सियासी गमासान चुड़ गया है तीन क्रिशी कानून वापस लिए जाने चाहिए ये कहना है कंगरा रनौत का किसान खुद तीनों कानून वापस लाने के मांग करें ये भी कह रही है और तीनों कानून किसानों के लिए फाइदे मन्थे ये भी उनका कहना है अपने भले के लिए किसान कानून वापस मांगे बीजेपी सांसत है कंगरा रनौत लिजे लगता है पिसे लगने चाहिए हो सकता है यह बांपर पर्स आने चाहिए और खुद सकी बिधान करनी चाहिए और ताके हमारे फिशी हो रही है हमारे किसान की स्मिश्च में फिर ब्रेक ना लगे बयान आपने देखा कंगना रनावत के बयान से बीजेपी ने किनारा कर लिया है और ये उनका निजी बयान बताया है मैं बिलकुल स्पश्टिता से कहना चाहता हूँ यह बयान कंगना रनौजी का फ्यक्तिकत बयान है एवं भारतिय जनता पार्टी की तरफ से ना कंगना रनौजी ऐसा कोई बयान देने के लिए अधिकरत है और ना ही उनका बयान जो पार्टी की सोच तीन क्रिशी कानूनों को लेकर उसको दर्शाता है इसलिए उस बयान का हम खंडन करते हैं कंग्रा रनौजी के बयान पर घबासान मच किया है कॉंग्रेस ने बीजेपी पर निशाना साधा है काले कानून फिर लाने की साधिश यह बात कहिए कॉंग्रेस ने हरियाना में बीजेपी को उसका जवाब बिलेगा ये भी कॉंग्रेस पार्टी का कहना है और आम आदमी पार्टी कह रही है कि कंग्रा के बयान पर प्रधान मंतरी जवाब ने है कि सियासी घमासान कंग्रा रनौजी के बयान पर बीजेपी ने किनारा किया कॉंग्रेस ने बीजेपी पर निशाना साधा कहा कि काले कानून को फिर से लाने की साधिश है बीजेपी की और हरियाना में बीजेपी को इसका जवाब मिल जाएगा आम आप भी पार्टी बेच उनाव लड़ रही है उसका ये कहना है कि कंगना रणावत के बयान पर प्रधानमंत्री जवाब दें करना रहा है उन्होंने कहा है तीनों कानूं किसानों के फिर वापस आने चाहिए वह एक ऐसा खतरनात बात उनकी जुवान पर आगई जो शैब बीजेपी के मन में है याद रखिये जब तक कॉंग्रिस है इंडिया गडबंधन है हम भाजबा आपकी ये काली च्छापूल नहीं होने दें किसानों को बंधक अड़ानी के हाथों में नहीं बढ़ने दें अगर आपको रखे आगे किया प्याभ में ये बढ़ आपको घة प।